सभी का स्वागत है SUCCESSKEY98 में। और जो भी चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और साथ साथ ये भी बोलूंगा, इस क्लास का सारा का सारा जो पीडीएफ है आप लोग SUCCESSKEY98.in से भी जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। और ये क्लास नंबर आपका कितना है तो मैं आपको बता दे रहा हूं, ये क्लास नंबर आपका RRB JE, NTPC और ग्रुप डी के रिगार्डिंग 19 वाले एग्जाम का ये क्लास नंबर 15 है। और डेली कवर होते हैं 50 क्वेश्चन, यानी इस क्लास के होने के बाद आपके टोटल 750 प्रश्नों का जो समूह है वो कंप्लीट हो जाएगा। और आपने अभी तक क्लास नहीं देखा है तो चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट बना दिया गया है, हर एक क्लास आपको लाइन बाय लाइन मिल जाएगा। और इसका सारा का सारा पीडीएफ भी आप क्लास लाइन बाय लाइन आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं SUCCESSKEY98.in से। और एक बार बोलूंगा, क्लास का टाइमिंग आप लोग देख लीजिएगा। मैथ का क्लास जैसे आपका शाम को हो गया है, कल भी हो गया था, शाम को 6 बजे होता है मंडे टू फ्राइडे, रीजनिंग 10 बजे, जीकेएस जो डेली रात को 8:30 बजे होता है, और करंट अफेयर जो आपको डेली सुबह में 4:30 बजे मिलता ही मिलता है पर डे पीडीएफ के साथ। ठीक है, चलो क्लास को स्टार्ट करवाने से पहले बोलूंगा 50 क्वेश्चन है, डेली क्लास आपका प्रीमियर होगा। और डेली क्लास में आपको यह जज करना है कि 50 प्रश्न में आप कितने आंसर सही दे पा रहे हैं। मान लो 50 में आपने 40 क्वेश्चन का आंसर जो है वो सही दिया, मान लो आपने 10 जो क्वेश्चन है वो आपके गलत हो गए, तो आपको एक फायदा तो ये होगा कि 10 क्वेश्चन आप स्टैंड सीख जाएंगे उस वक्त ही, ताकि एग्जाम आते आते 4-5 हजार जीके के क्वेश्चन पर आपका कमांड हो, यही टारगेट है। तो पूरा क्लास देखिएगा, अपने आप को जज करिएगा आप कितने आंसर सही दे पा रहे हैं एग्जाम से ठीक पहले। डेली आपको ये टेस्ट करवाया जाता है सिर्फ आप लोगों के लिए। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और जो पहला प्रश्न हमारे सामने है वो ये है कि कंवल टाइगर रिजर्व जो है वो किस राज्य में है, ये आपको बताना है। जो कंवल टाइगर रिजर्व है वो किस राज्य में स्थित है, तो इसका सही आंसर है आपका बी, तेलंगाना। और तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री है उनका नाम क्या है, के चंद्रशेखर राव। और वहां के गवर्नर कौन है, राज्यपाल, तो वहां के राज्यपाल है एस एन एल नरसिम्हन। ठीक है, और वहां के जो राजधानी है तेलंगाना का वो क्या है, हैदराबाद। अगर आप डेली करंट अफेयर फॉलो कर रहे हैं ना SUCCESSKEY98 का, तो आपको ये सब अलग से पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। मैं डेली के करंट अफेयर में तथ्य के साथ पर डे आपको करवा रहा हूं ताकि एग्जाम के टाइम आपको अलग से पढ़ना ना पड़े। चलो अगला जो क्वेश्चन हमारे सामने वो ये है, वर्षा को मापने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपका है।
वर्षा को मापने वाला किससे हम लोग रेनफॉल को मेजर करते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हाइटोमीटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत में कौन से क्षेत्र में काम करने वाले लोगों की संख्या सबसे ज्यादा है? यानी विच सेक्टर, मालिक कौन से सेक्टर में सबसे ज्यादा लोग काम करते हैं, आपको बताना है कौन से क्षेत्र में। आपके सामने चार ऑप्शन है, मैन्युफैक्चरिंग में, एग्रीकल्चर में यानी कृषि में, IT विभाग में या फिर सर्विस में। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, एग्रीकल्चर। और आपको भी पता भी होगा इंडिया का जो सबसे ज्यादा इनकम आता है जीडीपी का, वो सबसे ज्यादा नंबर वन पर एग्रीकल्चर ही है। तो किसान बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए, और आप इस बार वोट भी करने जा रहे हैं तो किसान को जरूर रखिएगा, क्योंकि किसान है तो हमारा देश है। अब आप बोलोगे भैया IT sector, IT sector number two पे आता है, ठीक है, लेकिन नंबर वन पर एग्रीकल्चर है जो सबसे ज्यादा इनकम हमारे भारत को देता है। तो किसान के बारे में सोचना वोट से पहले बहुत जरूरी है, सभी जो भी नौजवान है, जो भी वोटर है इस बार। चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, ऑक्सीजन के परमाणु संख्या क्या है? एटॉमिक नंबर बताना है आपको ऑक्सीजन का क्या है, सभी को पता है, कॉमन सा क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा आपका आठ। अगला जो क्वेश्चन है, रियाद, जो रियाद है वो कहां की राजधानी है, सभी को बताना है। तो सभी को पता है सऊदी अरेबिया का, ठीक है, सऊदी अरेबिया का जो राजधानी है वो क्या है, रियाद है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा अजैविक पर्यावरण के भाग के रूप में नहीं माना जाता है? Which of the following is not considered as a part of the abiotic environment? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा अच्छे से। इसका जो सही आंसर है वो है आपका प्लांट। क्या है? ऑप्शन नंबर ए प्लांट होगा इसका बिल्कुल सही आंसर। अगला क्वेश्चन हमारे पास है जो है हमारा सेवन नंबर क्वेश्चन, वो है कि टेट्रिस एक प्रकार का वीडियो गेम है जिसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन आपके सामने चार है, लेकिन इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो है एलेक्सी पजिटोनोवो, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। और आपको जज करना है, मैं बार बार बोल रहा हूं, कमेंट्स करिएगा, आपको जज करना है पचास क्वेश्चन में आप कितने क्वेश्चन सही दे रहे हैं, ठीक है, ये आपका टेस्ट है आपके दिमाग का। अगला क्वेश्चन है, human being belong to which category of the ecosystem? मनुष्य जो है वो तंत्र के किस वर्ग से संबंधित है, यानी मनुष्य जो है वो इकोसिस्टम के किस तंत्र से, किस वर्ग से संबंधित है, आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी omnivorous. Option number A is the correct answer of question number eight. अगला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी सरकार में वर्तमान उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री कौन है? यानी Consumer affair food and public distribution जो मिनिस्टर है वो हाल फिलहाल में भारत सरकार में कौन है? तो सभी को पता है राम विलास पासवान, जो बिहार के रहने वाले हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, बबुल्स बबुलिस किसका वैज्ञानिक नाम है? क्वेश्चन नंबर आपका टेन है, तो सही आंसर है आपका बफलो, यानी भैंस का नाम है ये वाला वैज्ञानिक नाम, साइंटिफिक नेम। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के जो गवर्नर है, जो राज्यपाल है, उनका नाम क्या है? ग्यारह नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। महाराष्ट्र के जो गवर्नर है, यहां पर आपके सामने ऑप्शन गलती दिया गया है, इसका जो सही आंसर होगा देख लो, ध्यान से देखिएगा, सी नंबर होगा आपका विद्यासागर राव। अगर आप करंट अफेयर फॉलो कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको आंसर पता होगा विद्यासागर राव होगा, क्योंकि डेली करंट अफेयर में कुछ ना कुछ महाराष्ट्र से जुड़ी हुई न्यूज आपके सामने आई रही है और मैं डेली करवाता हूं क्वेश्चन के साथ साथ गवर्नर कौन है, मुद्रा क्या है, करेंसी क्या है, कैपिटल क्या है। चलो बारह नंबर क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, वो ये है, फल और सब्जियों में कैरोटीन कौन सा रंग देता है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी, सी है आपका नारंगी। क्या है? ऑप्शन नंबर सी ऑरेंज। अगला क्वेश्चन है, इजिप्ट की राजधानी का राजधानी कौन सी है? देखो आपके सामने चार ऑप्शन है और सभी को पता है ऑलमोस्ट, इसका आंसर है आपका कैरियो, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है चौदह नंबर का, आयरन की कमी के कारण कौन सी बीमारी होती है, यानी बोल सकते हो कौन सी डिजीज, यानी कौन सी बीमारी होती है अगर आयरन की कमी हो जाए तो, यानी आपका चौदह नंबर क्वेश्चन है और सभी को पता है अधिकांश, क्योंकि कॉमन सा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, तो अच्छे से याद रखिएगा। आंसर है आपका एनीमिया, खून की कमी, ठीक है, चौदह का जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी है। अगला क्वेश्चन और बहुत इंपॉर्टेंट, अभी मैंने आपको हाल फिलहाल में इसके बारे में करंट अफेयर में भी चर्चा किया था कि अर्थ डे जो मनाया जाता है वो किस दिन मनाया जाता है, और हाल फिलहाल में करंट अफेयर में इसके ऊपर मैंने आपको करवाया है, तो सभी को पता होगा, आंसर होगा आपका बाईस अप्रैल को मनाते हैं क्या, अर्थ डे, पृथ्वी दिवस। चलो सोलह नंबर क्वेश्चन है कि हेट्रोस्फीयर का ऊपरी भाग लगभग पूरी तरह से किस गैस से बना होता है, और आप इस क्वेश्चन को बोल सकते हो railway R railway special question R S Q, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। तो इसका सही आंसर है आपका हाइड्रोजन, सभी को पता है हाइड्रोजन गैस से बना होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इंद्रावती डैम जो है वो किस राज्य में स्थित है? जो इंद्रावती डैम है वो किस राज्य में स्थित है आपको बताना है, तो सही आंसर है आपका उड़ीसा, ठीक है। क्या है इसका आंसर? उड़ीसा। चलो अगला क्वेश्चन क्या है, एसिटिक एसिड को हम लोग किस रूप में जानते हैं या माना जाता है, या आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर है आपका अट्ठारह, एसिटिक एसिड को हम लोग किस रूप में जानते हैं या फिर किस रूप में इसे बोला जाता है, माना जाता है, तो सभी को पता है विनेगर, सिरका, ठीक है।
19 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पीसी में उपयोग किए गए आकृतिक सर्किट में उपयोग किए जाने वाली तकनीक विकसित करने के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? यानी किसको नोबेल अवार्ड दिया गया है ताकि नोबेल प्राइज किस लिए दिया गया है? आ, उन्होंने डेवलप किया है एक टेक्नोलॉजी जो इस्तेमाल किया जा सके इंटीग्रेटेड सर्किट का, ठीक है, कहां पर? तो पीसी यानी कंप्यूटर में। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि जैक किल्बी। क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है option number C Jack Kilby, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है 20 नंबर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चकुंदर बीट पौधे का कौन सा हिस्सा है आपको बताना है 20 नंबर का। तो ऑलमोस्ट सभी को पता है मुख्य जड़ यानी टैप रूट। 21 नंबर प्रश्न हमारे सामने है, बैटरी का आविष्कार, बैटरी का इन्वेंशन किसने किया था? तो सभी को पता है बैटरी का जो आविष्कार करने वाले व्यक्ति का नाम है वोल्टा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका आंसर वोल्टा। अगला क्वेश्चन है आपका 22 नंबर की रूटिली एक टाइप का अयस्क या खनिज है, वो किस प्रकार का है आपको बताना है, वो किस प्रकार का और या मिनरल है, कौन सा? रूटिली। तो इसका जो सही आंसर है option number C titanium. Titanium क्या है इसका आंसर है आपका टाइटेनियम टाइप का, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है हमारे पास, और एक बात मैं बार बार बोल रहा हूं, अपने आप को जज करना है, देखना है 50 क्वेश्चन में आप कितने प्रश्न के आंसर सही दे पा रहे हैं पूरे 50 क्वेश्चन अटेंड करने के बाद। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, सेस्मोग्राफिक किससे संबंधित है यानी किससे जुड़ा हुआ है? तो इसका आंसर है आपका अर्थक्वेक। आपको पता है जो भूकंप आता है वो किससे मापा जाता है, तो वो इससे ही मापा जाता है, ठीक है। तो ये इससे क्या है, संबंधित है। 24 नंबर जो क्वेश्चन हमारे सामने है वो ये है कि अल्युमिनियम नाइट्राइड का रासायनिक सूत्र क्या है, ठीक है। आपको केमिकल फॉर्मूला जो है वो बताना है अल्युमिनियम नाइट्राइड का, तो वो है आपका ए, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अच्छे से याद रखिएगा, सारे क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बोल रहा हूं। इसका पीडीएफ सारा का सारा आपको Successkey98.in यानी इन से मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जो ये किताब है ना अप्रेंटिसशिप ऑफ महात्मा, ये इसके रचयिता यानी इसके लेखक, इसके ऑथर कौन है? 25 नंबर का क्वेश्चन है, और इस, इसके जो राइटर है उनका नाम है Fatima Mir. Option number D is the correct answer. इस किताब के रचयिता कौन है? Fatima Mir, option number D. अगला क्वेश्चन है, हमारे सामने 26 नंबर, और सारा का सारा pdf download कर लीजिएगा आप लोग जाकर प्लीज रिवीजन के लिए Successkey98.in से। अगला क्वेश्चन है, एल्पेडाई नाजा जो है वो किसका साइंटिफिक नेम है? तो सभी को पता है कोबरा का, और कोबरा किस प्रकार का जानवर है? तो आप सभी को पता है एक सांप है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है 27 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एक रिफ्ट घाटी के माध्यम से बहती है? रिफ्ट वैली बोलते हैं ना। चलो तो आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा नदी एक रिफ्ट घाटी के माध्यम से बहती है? तो सही आंसर है आपका नर्मदा। क्या है? नर्मदा। अगला क्वेश्चन है कि लाइटिंग कंडक्टर यानी लाइटिंग कंडक्टर के आविष्कारक कौन है, यानी इसका इन्वेंशन किसने किया है, ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए है आपका बेंजामिन फ्रैंकलिन। क्या है? Option number A Benjamin Franklin. अगला क्वेश्चन है, माइनॉरिटीज राइट डे पूरे भारतवर्ष में कब मनाते हैं, यानी भारत में अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर आपके सामने दिखाई दे रहा है और आपको पता होना चाहिए 28 दिसंबर को मनाते हैं क्या भारत में अल्पसंख्यक दिवस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस वजह से महिलाओं की आवाज अनियमित होती है? आपको बताना है। ऑप्शन नंबर 30 का प्रश्न जो क्वेश्चन है, women have shrill voice because of, cause क्या है, किस कारण है कि जो महिलाओं की आवाज है वो अनियमित होती है, किसकी वजह से? ठीक है, तो ये हाई फ्रीक्वेंसी यानी ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका सही आंसर है। 31 नंबर क्वेश्चन है, विश्व बैंक द्वारा किस बैंक ने ऑफिस ऑपरेशन की स्थापना के लिए किस भारतीय शहर का चयन किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो इसका आंसर है आपका सी, चेन्नई। और चेन्नई जो है वो कहां का कैपिटल है? तो आप सभी को पता है तमिलनाडु का। ठीक है, और तमिलनाडु का जो चेन्नई के गवर्नर है राज्यपाल, वो कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। याद होना चाहिए आप सभी को ये सब चीज, बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्टर किस फाइलम से संबंधित है? 32 नंबर क्वेश्चन है, जो ऑस्टर है वो किस फाइलम से संबंधित है? तो इसका आंसर है मोलस्का। ठीक है, ऑप्शन नंबर 4। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, नेशनल पीपुल पार्टी जो है उसके फाउंडर कौन है? Option number D, B P A Sangma जो है वो एनएनपी आप बोल सकते हो एनपीपी, एनपीपी के जो फाउंडर है, ये पॉलिटिक्स पार्टी है नेशनल पीपुल पार्टी, उसके जो है ये फाउंडर है कौन? पीए संगमा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है जो है हमारा 40 थर्टी फोर नंबर, सॉरी यहां पर ये थर्टी थ्री नहीं होगा, ये थर्टी फोर होगा। हाइपर टेक्स्ट बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, थर्टी फोर नंबर बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। हाइपर टेक्स्ट का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो नाइंटी परसेंट मुझे लगता है सभी को पता है, टेड नेल्सन के द्वारा किया गया था हाइपर टेक्स्ट का आविष्कार। अगला जो क्वेश्चन हमारे सामने है वो ये है कि किस राज्य सरकार ने तानसेन सम्मान की स्थापना की है, यानी तानसेन सम्मान का स्थापना किस सरकार, राज्य सरकार ने की है? तो सही आंसर है आपका मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है आपके कमलनाथ। और वहां के जो गवर्नर है वो कौन है? आनंदीबेन पटेल। ये याद होना चाहिए, पहले वो गुजरात के मुख्यमंत्री रह चुकी है। और एक बात, मध्य प्रदेश का राजधानी क्या है? तो वो है हमारा भोपाल। अगला क्वेश्चन है, नेशनल साइंस डे हम कब मनाते हैं? नेशनल साइंस डे हम कब मनाते हैं? तो नेशनल साइंस डे आपका अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। अगला क्वेश्चन है कि बेसिक यूनिट ऑफ हेरिडिटी क्या है, आपको बताना है। डीएनए है, आरएनए है, क्रोमोसोम है या ऑप्शन नंबर डी जेनिस है। तो सभी को पता है इसका आंसर डी। ये कॉमन सा क्वेश्चन है, ये ग्रुप डी के एग्जाम में रिपीट हुआ था दो हज़ार अठारह वाले एग्जाम में, तो इस क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से देखिएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तीस नंबर की पश्मीना जो एक प्रकार का ऊन है, क्या ऊल, ऊल ऊन बोलते हैं ना जिसे स्वेटर बनता है, वो कहां से प्राप्त होता है, वो किससे प्राप्त, आप बोल सकते हो भेड़ से, गाय से, गोट से या घोड़ा से। तो सभी को पता है, अभी आपके माइंड में आ रहा होगा भैया ये जो जिस प्रकार का ऊन है ना वो सीप से, आपने अक्सर सुना होगा भेड़ से बहुत सारा जो ऊन है वो निकलता है, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है आपका गोट, बकरा यानी बकरी से, ये याद रखिएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां पर डाउट मत रखिएगा, भेड़ नहीं होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, बीसीजी टीका निम्नलिखित में से किस बीमारी से बचने के लिए दिया जाता है? ऑप्शन नंबर आपके सामने चार ऑप्शन है और सही आंसर है इसका ट्यूबरक्लोसिस डे यानी यक्ष्मा, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है forty number, world mental health day यानी मानसिक स्वास्थ्य अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी दस अक्टूबर को हम लोग मनाते हैं। क्या दस अक्टूबर को हम लोग मनाते हैं आपका वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे। अगला क्वेश्चन है नॉर्थ कोरिया का राजधानी क्या है? आपके सामने चार ऑप्शन है और जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यूएनआईडीओ का मुख्यालय कहां पर है? बहुत important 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 question, exam में रिपीट होता है ये सब क्वेश्चन, और हेडक्वार्टर के ऊपर अलग से क्वेश्चन करवा चुके हैं, एक बार ध्यान से देखिएगा। तो सही आंसर है इसका वियना ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है लेटिवा का राजधानी शहर क्या है, आपको बताना है। तो इसका आंसर है option number D, Riga. Riga जो है वो लेटिवा का क्या है, राजधानी शहर यानी कैपिटल है। अगला क्वेश्चन है, बहुत कॉमन क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप बोल सकते हो इसको रेलवे स्पेशल क्वेश्चन आरएसक्यू। जो दुधवा नेशनल पार्क है वो किस राज्य में आप बोल सकते हो स्थित है? तो इसका आंसर है आपका उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश के जो सीएम है वो कौन है? आदित्य योगीनाथ। कैपिटल क्या है? तो कैपिटल सभी को पता है भैया, वहां का जो कैपिटल है वो है आपका लखनऊ। और वहां के जो गवर्नर है वो कौन है? राम नायक जी। चलिए 45 नंबर जो क्वेश्चन हमारे सामने है, how many bits does an IP address contain? एक आईपी एड्रेस में कितने बाइट होते हैं ये आपको बताना। बाइट दिया गया है, ये बिट्स होगा, ठीक है, बिट्स की बात हो रहा है, बाइट्स की नहीं, याद रखिएगा। 45 नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और आपको पता होना चाहिए एक आईपी एड्रेस में जो बिट्स की संख्या होती है वो होती है आपका 32, ठीक है। चलो 46 नंबर प्रश्न हमारे सामने है, फर्स्ट स्टीम इंजन लोकोमोटिव किसके द्वारा आविष्कार किया गया था? 46 नंबर क्वेश्चन है और इसका सही आंसर है आपका option number B, George Stephenson के द्वारा स्टीम इंजन यानी भाप इंजन लोकोमोटिव का आविष्कार किया गया था। चलिए 47 नंबर है, चंडीगढ़ फोर्ट। चंडीगढ़ फोर्ट जो है एक हिस्टोरिकल, एक ऐतिहासिक किला है जो 11वीं शताब्दी में बनाया गया था। यह कहां पर स्थित है? यह है आपका क्वेश्चन नंबर 47, ध्यान से दीजिएगा। अब आपके माइंड में आ रहा होगा भैया ये चंडीगढ़ नहीं है, सॉरी सॉरी ये चंद्रगिरी है, sorry extremely sorry for that, Chandragiri. Chandragiri जो फोर्ट है, जो ऐतिहासिक कला है, वो किस राज्य में स्थित है जो 11वीं सदी में बनाया गया था, 11वीं शताब्दी में? तो सही आंसर है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है, Andhra Pradesh is the correct answer. वहां पर क्या है? चंद्रगिरी फोर्ट है। अगला क्वेश्चन है, मोहिनी अट्टम जो एक डांस है, एक प्रकार का नृत्य है, वो किस राज्य का है? आपको बताना है ये किस राज्य का डांस है। तो आंसर है आपका केरला। क्या है? केरला। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, सरकार के विकास हुए में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं किया जाता है? 49 नंबर क्वेश्चन पॉलिटी इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका जो सही आंसर है वो है डिफेंस एक्सपेंडिचर, यानी रक्षा जो खर्चा है ना वो इंक्लूड नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, 50 नंबर कि भारत में आधिकारिक तौर पर कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? मान्यता बोल रहा है यानी ऑफिशियली रिकॉग्नाइज्ड की गई है इंडिया में हाउ मैनी लैंग्वेज, कितने भाषाओं को? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 22, याद रखिएगा। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 50 क्लास नंबर 15 यानी 750 क्वेश्चन जीके के आपके कंप्लीट हो चुके हैं और इसका सारा का सारा पीडीएफ आप लोग अभी जाकर Successkey98.in से डाउनलोड कर लीजिएगा। और एक बात बोलूंगा, अगला जो क्लास होगा वो रीजनिंग का रात को 10 बजे होगा और मैथ का क्लास अभी तक आपने नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिएगा, इसके जस्ट पहले मैथ का क्लास भी आपका कंप्लीट हो गया है। तो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को धन्यवाद और उम्मीद करते हैं अपने आप को भी आज की क्लास में जज किए होंगे कि आउट ऑफ 50 जो डेली इंपॉर्टेंट क्लास आपका रात को 8:30 बजे आता है उसमें आप कितने सही क्वेश्चन कर पाते हैं और जितने गलत किए हैं उसको दोबारा आप सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं पर डे। ठीक है, चलिए, थैंक यू एवरीवन।